नमस्ते, मैं आज आपको बाँस के चयन के वक्त देखने वाली एक महत्वपूर्ण चीज़ जो है फ्लावरिंग साइकिल, उसके बारे में दो तीन चीज़ें मैं बताता हूँ। बाँस को जनरलाइज़ करना इतना ठीक नहीं है, क्योंकि कौन से बाँस के प्रजातियों को कभी फूल आते ही नहीं। कुछ बाँस की प्रजातियों को फूल आते हैं एक निश्चित का, काल के बाद आते हैं और फिर वो बाँस का पौधा मर जाता है। वो ग्रेगेरियस फ्लावरिंग जिसको बोलते हैं कि सब जगह एक ही प्रजाति के सभी बाँस को फ्लावरिंग होता है और उसके बाद में वो सब पूरा का पूरा प्लांटेशन मर जाता है। फिर उसके बाद में उसका रीजनरेशन के लिए बहुत वक्त लगता है। फिर कोई कोई बाँस जो होते हैं उसमें स्पोराडिक फ्लावरिंग होता है, मतलब इधर उधर थोड़े बहुत फ्लावरिंग होते हैं, मगर वो मरते नहीं और कभी-कभी मरते भी है, ऐसा कोई फिक्स्ड ये नहीं है। कुछ प्रजातियों को हर साल फ्लावरिंग होता है मगर उसमें सीड सेटिंग नहीं होता है इस, मगर वो मरते भी नहीं है। जैसे कि ब्रैचिक्लैडम नाम का एक जो डेकोरेटिव bamboo होता है उसमें हर साल फ्लावरिंग होता है। कुछ जैसे कि हम ऑकलैंडा ट्रावनकोरिका देखेंगे तो उसको हर सात साल के बाद फ्लावरिंग होता है और उसके बाद वह मरता है। वो फ्लावरिंग का जो समय है वो इसलिए महत्वपूर्ण है कि समझिए कि एक कोई किसान ने अपना खेती लगा दिया बाँस की, तो उसके बाद में वो कितने समय तक वो खेती आपके काम में आ जाएगी उसके ऊपर वो निर्भर होता है। तो बाँस में ब्रांडिसाई नाम की जो प्रजाति है उसमें साठ साल के बाद फ्लावरिंग होता है। कटांग या कड़क जिसको मराठी में बोलते हैं उसका भी फ्लावरिंग साइकिल जो है वो साठ साल का है। तो मेस करके जो है तो डेंड्रोकैलामस स्टॉक्साई उसमें चालीस साल का होता है, मगर डेंड्रोकैलामस स्टॉक्साई का दुर्गुण क्या है कि उसको सीड सेटिंग होता नहीं है और इसके बाद मतलब उसको पुनरुत्पादन करना है उससे तो वो होता नहीं है जिस सीड से, तो उसको राइजोम से या ये वेजिटेटिव प्रोपोगेशन से या मैक्रो प्रोलिफरेशन से ही आपको उसका पुनर्निर्माण करना पड़ता है। इसके लिए आप किसान के दृष्टि से देखना है कि एक बार लगाने के बाद वो जो प्लांटेशन है वो कितने साल तक टिका रहेगा आपको और वो आपको उत्पादन देता रहेगा, ये देखना बहुत ज़रूरी होता है। तो पहली बात, कुछ बातें मैंने पहले एपिसोड में जैसे आपको बताई थी कि क्या-क्या देखना है, उसका इंटरनोड वगैरह वगैरह, तो उसके बाद में ये फ्लावरिंग साइकिल का जो है वो फ्लावरिंग साइकिल का होना बहुत ज़रूरी है, जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। नहीं तो समझिए कि आपने एक राइजोम कहीं से लेके आए और उसको लगा दिए और उसको दो तीन साल में ही उसको फ्लावरिंग हो गया तो आपकी मेहनत सब फुकट जाती है, मुफ्त जाती है। इसके लिए ये भी आपको देखना है। कुछ बाद में याद आया तो मैं आपको फिर कांटेक्ट करूँगा। धन्यवाद।